पाकिस्तान की आतंकी फैक्ट्री से निकलने वाले आतंकवादियों के हर मंसूबे पर पानी फेरने के लिए देश के जाबाज जान की बाजी लगाकर भी उन्हें जहन्नुम का रास्ता दिखाते हैं। अब छब्बीस ग्यारह की बरसी से पहले समुद्री सीमाओं पर चौकसी बढ़ा दी गई है। कोस्ट गार्ड चौबीस घंटे पेट्रोलिंग पर हैं और समुद्र में होने वाली हर हलचल पर नजर बनाए हुए हैं। सुरक्षा बलों का मकसद है कि एक और जहां कसाब ने जो कुछ किया वैसा दुस्साहस कोई और आतंकी ना कर पाए, इस पर अब नजर बनी हुई है।
मुंबई हमलों को करीब पंद्रह साल बीत गए। कोस्टल रीजन में हमारी सुरक्षा व्यवस्था इतनी मजबूत हो चुकी है कि अब कोई कसाब और उसके साथी ऐसा दुस्साहस दोबारा नहीं कर सकते। मौसम कैसा भी हो, समुद्र में तैनात भारत माता के जवान अपनी ड्यूटी बखूबी निभाते हैं। समुद्र की लहरों के बीच हवा में लहराता तिरंगा भारत की आन बान और शान की बानगी दिखाता है। कच्छ की खाड़ी में कोस्ट गार्ड की मौजूदगी देश के दुश्मनों के बीच दहशत बढ़ाने के लिए काफी है। एडवांस टेक्नोलॉजी और हथियारों से लैस जवान चप्पे चप्पे पर पैनी नजर रखते हैं। इनकी कोशिश यही होती है कि समुद्री सीमा पूरी तरह सुरक्षित रहे। दो हज़ार आठ में पाकिस्तानी आतंकी समुद्र के रास्ते ही मुंबई में दाखिल हुए थे। उसके बाद से समुद्री सीमा की हिफाजत को लेकर काफी सतर्कता बढ़ गई। आतंक का आका पाकिस्तान पहले जैसी हिमाकत करने की हिम्मत अब नहीं जुटा पाता। इसकी सबसे बड़ी वजह कोस्ट गार्ड की सजगता है। समुद्र में बेहतरीन तालमेल के साथ जवान देश की सुरक्षा के लिए चौकस रहते हैं। कच्छ की खाड़ी में हमारे जवान सीना तान कर खड़े हैं। अलग अलग बोट पर सवार होकर जवानों की टीम पेट्रोलिंग के लिए निकलती है। ये सिलसिला चौबीस घंटे चलता है। सुरक्षा में किसी तरह की चूक ना हो, इसका पूरा ख्याल रखा जाता है। समुद्र में कोस्ट गार्ड की तरह ही नेवी भी पूरी तरह एक्टिव है। ये वीडियो भारत और रूसी नेवी के साझा अभ्यास का है। बंगाल की खाड़ी में दोनों देशों के नौसैनिकों ने जमकर युद्धाभ्यास भी किया है। इस दौरान भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टर रूसी नौसेना के जहाज पर उतरे। युद्ध की स्थिति में दुश्मनों को कैसे जवाब देना है और कैसे सबक सिखाना है, इसका अभ्यास किया गया। जल, थल और नभ हर जगह भारतीय जवान मुस्तैद हैं। समुद्री सीमा हो या जमीनी सुरक्षा, हर जगह इंडियन फोर्स की तैनाती दुश्मनों के दिलों में दहशत बढ़ाने वाली है। Bureau report, Zee Media.